आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के पहले मुकाबले में भारतीय टीम को चीर प्रतिद्वंदी pakistan के हाथों करारी हार मिलने से भारत के क्रिकेट प्रेमियों में मायूसी का माहौल देखने को मिला। कई दिन से महामुकाबले में pakistan की हार पर जश्न की तैयारी में जुटे क्रिकेट प्रेमियों की सारी तैयारियां धरी की धरी रह गई। रविवार को दुबई में भारतीय टीम को pakistan के हाथों एक तरफा हार का सामना करना पड़ा। 10 विकेट से मिली हार के कारण क्रिकेट प्रेमियों में निराशा देखने को मिली। टूर्नामेंट की शुरुआत से ही महामुकाबले में भारतीय टीम की जीत के लिए क्रिकेट लवर्स ने रविवार को सुबह से ही मंदिरों में हवन पूजन व जश्न की तैयारी कर ली थी। वर्ल्ड कप मुकाबले में टीम India की ये हार भारतीय क्रिकेट फैंस के लिए गम का पहाड़ टूटने जैसा है। बिहार के फारबिसगंज में तो क्रिकेट फैंस इस कदर गमजदा हुए, उन्होंने मैच खत्म होते ही TV सेट तोड़ डाले। फारबिसगंज के छुआपट्टी में भारत pakistan क्रिकेट मैच को लेकर सुबह से ही तैयारियां की जा रही थी। कहीं प्रोजेक्टर लगाए गए थे तो कहीं पर TV सेट पर मैच देखने का प्रोग्राम बना रखा था। लोग टीम India की कामयाबी की दुआ कर रहे थे, लेकिन मैच का रिजल्ट इसके अपोजिट आया। क्रिकेट फैंस अपने गुस्से पर काबू नहीं रख सके। विराट आर्मी की हार के बाद भारतीय क्रिकेट फैंस ने जमकर अपनी भड़ास निकाली। एक शख्स ने लिखा कि pakistan ने भारत को नहीं हराया है, बल्कि ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से ये शिकस्त मिली है। कई लोगों का मानना है कि अगर शार्दुल ठाकुर को इस मैच में मौका दिया जाता तो बाजी पलट सकती थी। वहीं कुछ ने तो ये तक कह दिया कि India ने मौका मौका की वीडियो जो निकलवाई थी उसी में ही सबसे बड़ी गलती कर दी। कईयों ने तो ये तक कह दिया कि India मैच ही इस वीडियो की वजह से हारा है। भावुक होते होते एक फैन ने कहा कि इन्होंने हमारी भावनाओं के साथ खेला है। औरतों ने करवा चौथ पर खाना छोड़ दिया और TV के सामने बैठ गई थी, लेकिन अब हम कहीं के नहीं रहे।
कि मैच देखेंगे। औरतों ने खाना छोड़ के सबका मैच TV के सामने बैठ गए, पर इन्होंने हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा किया, हमारी भावनाओं के साथ खेला। अरे हम तो कहीं के नहीं रहे, अरे हम तो डिस्टर्ब हो गए। अरे वाह रे बाबा, विराट कोहली, विराट कोहली।
भारत में भी अलग-अलग जगह TV तोड़कर प्रदर्शन किया गया, कहीं अररिया में तो कहीं आगरा में। टीम की हार के बाद भारतीय फैंस मायूस जरूर हैं, लेकिन उन्हें ये भरोसा है कि टीम India आगे बढ़िया खेलेगी और वापसी करेगी।